मुरली अमृत की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा भूले जीवन में हो जाओं में है शीवबाबा मुरली में समझा एं, फूरे दीवण में हो जाएं शीवबाबा आज की तारिक है 21.2024 के बाबा के सकार महवा के है मेठे बच्चे तुम कल्यान कारी बाप के बच्चों का कर्टब में है सरभ का कल्यान करना सब को बाब की याद दिलाना और ग्यान दान देना बाबा ने प्रिशन पुछा बाबा महारती किन बच्चों को कहते हैं उनकी निशानी क्या होगी बाबा ने उत्तर दिया जो अच्छी रिती पड़ते और पड़ाते हैं जिन पर सदा ब्रस्पती की दशा है जो अपनी और सरब की उन्ते का सदा ख्याल रखते हैं, जो यक सेवा में हड़ियां देते हैं, जो बाबा के कारिये में मददगार रहते हैं, वह है महारती, ऐसे महारती बच्चों को बाबा कहते यह है मेरे सपूत बच्चे, ओम शानते, आजकल बच्चे शिब जैनती के लि इहाया तो बहुत बारी है, सारी मुख्य बात गीता पर है, मनुश्यों की बनाई हुई गीता को पढ़ते पढ़ते, आदा कलम नीचे उतरते आए हैं, यह भी तुम बच्चे समझते हो, आदा कलम है दिन, आदा कलम है रात, अब बाबा टापिक देते हैं, उस पर मन्थन करन पढ़े, तुम लिख सकते हो भाई और बहनों, आकर समझो, एक गीता शास्तर है ग्यान का, बाकी सब शास्तर हैं बक्ती के, ग्यान का शास्तर एक ही है, जो परशोत्तम संगम युग पर, बेहत का बाप, परमपिता परमात्मा, त्रीमोर्ति शिव सुनाते हैं, यह तो लि ग्यान की गीता से 21 जनम का बरसा मिलता है, फिर 63 जनम भक्ती की गीता चलती है, जो मनुश्यों की बनाई हुई है, बाप तो राज योग सिखलागर सदगती कर देते हैं, फिर सुनने की दर्कार नहीं रहती, इस ग्यान की गीता से दिन हो जाता है, यह ग्यान का सागर आप की सनाते हैं जिस से 21 जनम गती सद्गती होती है अर्थात 200 प्रसेंट पवित्तरता सुख शांती का अटल अखंड सत्यूगी देवी सब्रज्य मिलता है 21 जन्मों के लिए चड़ती कला होती है मनुश्यों की बनाई हुई गीता से उत्रती कला होती है भक्ती की गीता और ग्यान की गीता पर अच्छी तरह विचार सागर मन्थन करना है यह मूल बात है जो मनुश्य नहीं जानते तुम लिखते हो तरीमोड ते शिब जेंथी सो श्रिमत भगवत गीता जेंथी सो सरव कि सद्गती भवंति यह भी सुना सकते हो की शिब जेंथी सो बिशम चानती भवंति मुक्षय अक्षर बहुत जरूरी है जिस पर ही सारा मदार है तुम सब को बतला सकते हो कि मनुश्य की सदगती कर नहीं सकते, भगवान सदगती करने आते हैं पुरुशोत्तम संगम युग पर जो अब हो रही है, यह दो तिन पॉइंट्स मुख्य हैं, शीब और क्रिशन की गीता का कांट्रस्ट तो है ही, त्रिमूर्ति शीब भगवान स संगम पर गीता सुनने से सदगती होती है, ऐसी ऐसी पॉइंट्स पर जब कोई विचार सागर मंतन करे तब औरों पर भी असर पड़े, मनुश्य मनुश्य की सदगती कभी कर नहीं सकते, सिर्फ एक ही त्रिमूति परमपिता प्रमात्मा, शीब जो टीचर भी है, सद गुर कर रहे हैं, काड में थोड़ी लिखत ही हो, उपर में लिख देना चाहिए, कल योगी कोडी जैसे पतीत मनुश्य से सब्तोंगी, हीरे जैसा पावन देवी देपता बनने का इश्वरिय निमंतरन, ऐसे लिखने से मनुश्य कुशी से आएंगे, समझने के लिए सदगती दा बाप की ही शिव जैनती मनाई जाती है, एक दम कलियर अक्षर हो, मनुश्य तो भक्ती मारग में कितने धेर शास्तर पढ़ते हैं, माथा मारते हैं, यहां एक सेकिंड में बेहत के बाप से मुक्ती, जीवन मुक्ती मिलती है, जब बाप का बनकर उनसे नौलज लेते हैं, त जीवन मुक्ती अवश्य ही मिलेगी, पहले मुक्ती में जाकर जैसा पुर्शाद किया होगा, ऐसे जीवन मुक्ती में जरूर आएंगे, जीवन मुक्ती मिलती जरूर है, फिर शुरू में आएं बाप पचाड़ी में आएं, पहले जीवन मुक्ती में आते फिर जीवन अगर धारन करे तो भी बहुत सर्विस कर सकते हैं अगर बाप को जानते हो तो दूसरों को भी प्रिच्चे दो किसको प्रिच्चे नहीं देते तो गोया ग्यान नहीं है समझानी तो दी जाती है प्रंतु तकदीर में नहीं है कल्यान कारी बाप के बच्चे तो कल्यान करना चाहिए नहीं तो बाप समझेंगे यह कहने मत्तर कहते हैं कि हम शीब बाबा के बच्चे हैं कल्यान तो करते नहीं साहुकार अथवा गरीब कल्यान तो सबका करना है प्रंतु पहले ग्रीब उठाएंगे क्योंकि उन्हों को फुर्सत है ड्रामा में नूध ही ऐसी है एक साहुकार अगर अभी आ जाये तो उनके पिछाड़ी धेर आ जाएंगे अब अगर महमा निकले तो धेरों के धेर आ जाएंगे तुम्हारा है ईश्वर्य मर्तबा तुम अपना भी और औरों का भी कल्यान करते हो जो अपना ही कल्यान नहीं करते तो औरों का भी कर नहीं सकते बाप तो है कल्यान कारी सरब का सदगती दाता तुम भी मददगार हो ना तुम जानते हो वह है भक्ती मारक की दशा सदगती मारक की दशा एक ही है जो अच्छी रिती पढ़ते और पढ़ाते हैं उनको महारती कहेंगे अपनी दिल से पूछो हम महारती हैं फलाने फलाने मि करतें हैं प्यादे कभ़ी किसको ग्या सुना अगर किसका कल्यान नहीं करते तो अपने को कल्यान करी बबाब का बच्चा क्यूं कहलाना चाहिए बाब तो पुर्शाद करायेगा इस यग सेवा में खटियन भी देनी चाहिए बाकी सिर्फ खाना पीना सोना वे सर्विस हुई क्या ऐसे तो जाकर प्रजा में दास दासी बनेंगे बाप तो कहते हैं पुर्शार्त कर नर से नाराइन बनो सपूत बच्चों को देख बाप भी खुश होंगे लोकिक बाप भी देखते हैं यह तो बहुत अच्छा मरतबा पाने वाला है तो देख कर खुश होंगे पर लोकिक बाब भी ऐसे कहते हैं, बेहर का बाब भी कहते हैं, हम तुम को बिशप का मालिक बनाने आए हैं, अब तुम औरों को भी बनाओ बाकी सिर्फ पेट की पूजा करने से क्या फैदा होगा, सब को सिर्फ यहीं बताओ की, शीब बाबा को याद करो, भोजन पर भी एक दो को बाब की याद लाओ तो, सब कहेंगे, इनकी शीब बाबा से बहुत प्रीत है, यह तो सहज है ना, इसमें क्या नुकसान है, आदद पर जाएगी, तो खाते रहेंगे, और बाबा को भी याद करते रहेंगे, देवी गुन भी जरूर धारन करने हैं, अभी तो सब उकारते हैं, यह पतित पावन आओ, तो जरूर पतित हैं, शंकराचारिया भी शीब को याद करते हैं, क्योंकि वहीं पतित पावन हैं, आदा तब दान्स से मैं नहीं मिलता हूँ, इसमें गीता भी आ जाती है, यह शास्तर आदी पढ़ने से कोई किसदगती नहीं होती है, गीता, बैद, उप, निशद सब हैं भक्ती मारक के, बाप तो बच्चों को सहज, राज योग और ग्यान सिकलाते हैं, जिस से राजाई प्राप नहीं, टीचर स्टेडी कराते हैं पद प्रापत कराने के लिए, तो फालो करना चाहिए, सब को बोलो शिप बाबा को याद करो, वह हम सब आत्माओं का बाब है, शिप बाबा को याद करने से विकर्म बिनाश होंगे, एक दोकुल साबधान कर उंती को पाना है, जितना या से सारे बिशफ को पुवित्तर बनाएंगे, याद में रहकर भोजन बनाओ, तो उसमें भी तागत आ जाएगी, इसलिए तुम्हारे ब्रमा भोजन की बहुत महिमा है, वह भगत लोग भोग लगाते हैं, तो भी रारम कहते रहते हैं, राम नाम का दान देते हैं, तुमको बुद्धी में गड़ी गड़ी बाप की याद रहनी चाहिए, बुद्धी में सारा दिन ग्यान रहना चाहिए, बाप के पास सारी रचना के आदी मद्दे अंत का ग्यान हैं ना, उंचे ते उंचा भगवान हैं, तुम उनको याद करेंगे, तो उंच पत्रपत करेंगे, यह है अवे विचारी याद, अगर याद नहीं पड़ती तो गाठ बाद लो, अपनी उंती के लिए उंच पद पाने के लिए पुरुशात जरूर करना है, हमको भी टीचर बनाने वाला शी बाबा हमारा टीचर है, तुम सब पंडे होना, पंडों का काम है रास्ता बताना, इ सो तो जरूर होगा, ड्रामा उनसार कलब पहले मिसल पड़ते रहते हैं, फिर कलब के बाद भी ऐसे ही पड़ेंगे, पिछाडी में तुमको सब सक्षतकार होंगे, सक्षतकार होने में देरी नहीं लगती है, बाबा को जल्दी जल्दी सक्षतकार होते गे, फलाना फलाना राजा मनेंगे, यह ड्रेस होगी, शुरू में बच्चों को बहुत सक्षतकार होते थे, फिर आंत में बहुत होंगे, फिर याद करेंगे अच्छा, मीठे मीठे, सिकला दे बच्चों परती, मात पिता, बाब दादा का याद, प्यार और गुन मोर्नी, रोहानी बाब की र रोहानी बाब दादा को शर्दा बरी प्रेम बरी नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, इस मीठी मीठी मुर्ली के लिए, धारना के लिए मुख्चे साथ, नमबर एक, भोजन पर एक दो को बाब की याद दिलाओ, य सबी गोप गोपियों प्रती मातेश्वरी जी के हस्तों से लिखा हुआ याद पत्तर उन्नी सो कहट। बहुत अच्छा है आखिर भी अपने परंपुजय बाप का प्रिच्चे सबको मिलना ही है यह तो जानते हो कि इस उजप्राप्ती को कोटों में कोई ही पा सकेंगे प्रन्तु ऐसे फूल जिरूर निकलेंगे तो ना अच्छा तेजर्फतार से सर्वीस को बढ़ाते चलो खजाना अबिनाशी ग्यान धनका तो बहुत अनोखा है अकूट है जो बाप दवारा सभी बच्चों को मिलता ही रहता है कोई इसे प्रापत कर ले तो जर्म जर्मांतर के लिए माला माल बन जाए यह चीज ही ऐसी है कहो लाड़ले गोप गोपियां ठीक बात है ना आप सभी गोप गोपियां अतिंद्रिय सुक में जीवन के अनुवब से जीवन बिताते चलते चलो देखो लाड़ले गोप गोपियां अब इस ब्राह्मन कुल की ब्रिदी होने में ही सबका कल्यान है फिर तो ब्राह्मन सो देवता अवश्य बनेंगे जैसे कि अपने गरस् में रहते ही पुवित्त रहते हैं हम एक बाप के बच्चे हैं ऐसी पुवित्त धारना में रहते हैं बखी सभी को उस परंपिता बाप के डारेक्शन पर ही चलना है इसको ही शिरिमत पर चलना कह जाता है ऐसी धारना में चलने वालों को ही ब्रह्मन कुलवंशी कहा जाता है जबकि अब वही बाप टीचर सत्गुरू बना है धर्मराज भी है तो क्यों ना उनकी गोद का बच्चा बन अपना पूरन पवित्तरता का अधिकार ले लेना चाहिए जिससे ही बविश्चे में सुक्षांती का पूरा अधिकार प्रालब्द रूप में प्रापत हो जाता है कहो लाडले गोप गोपियां ऐसे सहज राज को समझ गे हो ना जीते जी मरने अत्वा मर जीवा बनने में ढरते तो नहीं हो ना आज ये पत्तर हर एक अपने अपने नाम से समझे और अपना पत्तर समझ कर पड़े अत्वा सुने और मा का प्यार भी हर एक अपने नाम से पाए हर एक गोप गोपी प्रती नाम सहित मा का अत्यंत प्यार अच्छा अपना सोभाग्या उच बनाने के पुर्शात में तिवर बेग से लगे रहना ही कल्यानकारी बनना है जबकी अभी पता चला है कि स्वयम परमपिता उच बर्सा देने आया है तो लेकर ही रहना है अच्छा छुटी लेते हैं ओम शान्ती वर्दान अभिनाशी प्राप्ति के अधार पर सदा स्पंता का अनुभव करने वाले प्रसंचित भाव संगम युग पर डारेक्ट परमातम प्राप्ति है बर्तमान के आगे भविश्य कुछ भी नहीं है इसलिए आपका गीत है जो पाना था वो पा लिया इस समय का गायन है अप्रापत नहीं कोई बस्तू ब्रामनों के खजाने में यह अभिनाशी प्राप्तियं है इन प्राप सरव प्राप्ति इमान अपनी प्रसंता छोड नहीं सकते स्लोगन परमातम प्यार के अनुभवी बनो तो कोई भी रुकाबट रोग नहीं सकती अब 31 आईलेंस दवारा डबल लाइट फ्रिश्टा स्टिती का अनुभव करो कोई भी आपके समीप संपर्क में आए तो महसूस करें कि यह रुहानी है अलोकिक है अपने पुरव जपन की सम्रिती से सभी आतमाओं की पालना शांती की शक्ती से करो आपका फर्ज है अशांती के वायू मंडल में आतमाओं को शांती का दान दे कर उनमें शांती की सहन्षक्ती की हिम्मत भरना इसके लिए अपनी बृती दवारा मंसा शक्ती दवारा बशे सेवा करो लाइट हाऊस बन सर्ब को शांती की लाइट दो ओम शांती अजए झाल looking